हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल varsha's tadka में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग bache hue fan से एक बहुत ही यूनिक सी, बहुत टेस्टी रेसिपी बनाने वाले हैं, जो कि आप लोगों को 100% पसंद आने वाली है। अक्सर सभी के घर में ऐसा होता है कि जो ये फ़ैन होते हैं ना, ये सील जाते हैं, पड़े पड़े बच जाते हैं। तो आप इनको क्या करते हैं, या तो थ्रो कर देते हैं या कुछ लोग होते हैं जो इनको रीयूज़ कर लेते हैं। अगर आपको इनको बिल्कुल क्रिस्प मार्केट जैसा बनाना है कि जैसे मार्केट से हम लाए हैं बिल्कुल ऐसा ही बनाना है, तो उसकी जो वीडियो है वो मैंने अपने चैनल पर डाली हुई है और उसका आप लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देख सकते हैं। किचन टिप्स के नाम से मैंने इसकी वीडियो डाली हुई है। फ़िलहाल तो यहाँ पर हम एक बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी बना रहे हैं। आपको सबसे पहले क्या करना है, फ़ैन को बीच में से खोखला कर लेना है। एक पिलर की मदद से आप इसको खोखला कर लेंगे। जैसे भी आपको सही लगे, आप स्पून से करना चाहते हैं तो स्पून के जो पीछे वाला पार्ट होता है उससे आप इनको खोखला कर सकते हैं। ये देखिए, और जो इसके बीच में से फ़ैन का चूरा निकलेगा ना, उसको भी आपको फेंकना नहीं है। मतलब सभी चीज़ें ना हम काम में लेने वाले हैं, कुछ भी चीज़ वेस्ट नहीं करने वाले हैं। ये देखिए, इस तरीके से आपको सभी फ़ैन खोखले कर लेने हैं। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आप एक बाउल ले लीजिए और ये जो फ़ैन का चूरा है आप इसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए, अब इसके बाद हम इसमें थोड़ी सी वेजिटेबल्स ऐड करेंगे, जैसे शिमला मिर्च और टमाटर और प्याज। मैंने यहाँ पर तीन वेजिटेबल्स ली हैं। आपके पास गाजर है तो आप इसमें गाजर भी डाल सकते हैं, मतलब जो भी आपको वेजिटेबल पसंद हो आप यहाँ पर ले सकते हैं। और दो टीस्पून मैं यहाँ पर डाल रही हूँ मेयोनीज़। जिस भी कंपनी की आप मेयोनीज़ यूज़ करते हैं वो आप खा सकते हैं। अब देखिए, यहाँ पर एक मैंने मसाला तैयार किया है, इसमें है ओरिगेनो, चिली फ्लेक्स और चाट मसाला। सिर्फ तीन ही मसाले हैं इसमें, ये मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें मसाला रख सकते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। मेयोनीज़ आप ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो इसमें आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद आपको फ़ैन ले लेना है जो आपने खोखला किया था। अब ये जो फीलिंग हमने तैयार की है इसके अंदर बीच में भर देते हैं। बिल्कुल अच्छे से आपको प्रेस कर करके भरना है ताकि फीलिंग अच्छे से आ जाए। गाइज़, ये इतना सिंपल और इतना जल्दी बनने वाला नाश्ता है ना, और खाने में इतना यमी लगता है कि आप यकीन नहीं कर पाएंगे कि आपने इसको 10 मिनट में बनाया है। जब भी आपका evening snacks में या मॉर्निंग में कुछ खाने का मन करे, कुछ अच्छा खाने का मन करे, तो आप इसको फटाफट से तैयार कर सकते हैं, बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा इसमें। देखो अभी बात करते करते ना सारे फ़ैन हमारे फिल भी हो गए हैं। अब ये जो हमारे stuffed fan है, अब इसमें क्या करना है, आपको ऊपर से चीज़ लगा देनी है। मैं यहाँ पर मोज़रेला चीज़ का यूज़ कर रही हूँ, जिसको पहले से ही मैंने ग्रेट करके रखा हुआ था। ऊपर से इसमें चीज़ लगा देनी है, अच्छे से लगाना, कंजूसी मत करना। वैसे भी आजकल ना सब चीज़ के दीवाने हो रखे हैं, सभी को बहुत पसंद आती है चीज़। जितनी ज़्यादा लगाएंगे उतने ज़्यादा ये टेस्टी बनेंगे। तो चीज़ हमने सभी फ़ैन में लगा दी है और आप देख सकते हैं फ़ैन हमारे कितने टेम्पटिंग लग रहे हैं। अब ये पूरी तरीके से तैयार नहीं है।
अब आपने गैस पर रख लेना है एक पैन। आपको ध्यान रखना है जो पैन है वो हैवी बॉटम का होना चाहिए। मैंने जो रेगुलर यूज़ करने वाला आयरन का पैन होता है मैं वही यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर। अब एक ब्रश की मदद से हम इसको अच्छे से ग्रीस कर लेंगे ऑयल से। मैं यहाँ पर घी का यूज़ कर रही हूँ, आप यहाँ पर बटर भी लगा सकते हैं, घी भी लगा सकते हैं या कोई ऑयल भी लगा सकते हैं। अब जो हमारे ये stuffed fan है इसके ऊपर रख लेते हैं। अगर आपको ज़्यादा बनाने हैं तो एक बार में यहाँ पर छः फ़ैन आपके सिक सकते हैं। एक लिड की मदद से हम इसको कवर कर लेते हैं। इसको कवर करते समय आपको टाइम देख लेना है, पूरे पाँच मिनट इसको ढक के रखना है। पाँच मिनट के बाद हम इसको हटाकर देख लेते हैं। ये देखिए चीज़ अच्छे से मेल्ट हो चुकी है, फ़ैन भी हमारा सिक चुका है। आपको एक बात का ध्यान रखना है, जब आप फ़ैन सेक रहे हैं तो आपको फ्लेम एकदम स्लो रखनी है, नहीं तो फ़ैन नीचे से जल जाएंगे। अभी मैं आपको नीचे से भी इनको दिखाने वाली हूँ। stuff fan हमारे बनकर बिल्कुल तैयार हैं। आप इनको गरम-गरम ना खाएं, हल्का सा ठंडा कर लें ताकि ये क्रिस्प हो जाएं। गरम में ये थोड़े से सॉफ्ट रहेंगे तो अच्छे नहीं लगेंगे। ये देखिए पीछे से भी बहुत अच्छे से ये सिक चुके हैं। जब ये थोड़े से ठंडे हो जाएंगे ना तो फ़ैन बहुत अच्छे से क्रिस्प हो जाएगा। जैसे आप आलू पैटीज़ खाते हैं ना, बिल्कुल इसी तरीके से। तो आप इसको टमाटो केचप के साथ इंजॉय कीजिए। आप मॉर्निंग में भी इसको खा सकते हैं और इवनिंग में भी, जैसे भी आपका दिल करे उसी तरीके से आप इसको एंजॉय कीजिए। सो गाइज़, उम्मीद है वीडियो आज की पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, कमेंट और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो।